हेलो स्टूडेंट्स, वेल्कम टू आर चैनल, लेट्स स्टार्ट टूडेज्स सेशन, इन लास्ट सेशन, क्या किया दा हमने, क्वेश्चिन नमबर वन टू टू ट्री ओप एक्सरसाइज टू बी, पावर्स वला चैप्टर कर रहे थे, अगर आपने लास्ट वीडियो नहीं देखी, तो प्लेज देख लेना उसे, तो आज हम स्टार्ट करेंगे क्वेश्चिन नमबर फॉर से, क्वेश्चिन नमबर फॉर में क्या है, राइट इच नमबर इन स्टेंडर फॉर्म, इसको किसमे करना है, स्टेंडर फॉर्म में, लास्ट के जो कोश्चिन नमबर फॉर कोश्चिन नमबर फ्री थे, उनको किसमे किया था, scientific notation में और इस बार हमें किसमें करना है standard form में standard form कौन से form होती है जिसमें ना कोई decimal होता है ना point होता है ना divide में होते है ना किसी की power होता है simple कोई number होता है तो उसे रहा कहते है standard form देखो कैसे करेंगे 5.7 into 10 raise to power 3 आपको पता है अगर point हटा देते हैं अगर यहां से point हटा देते हैं तो point के बार जितने digits होते हैं उतने 0 हम नीचे लिख लेते हैं ऐसी करते है point के बार जितने digits होते हैं उसको हम किसमें लिख लेते हैं denominator में और हमें यह भी पता है 10 raise to power 3 का मतलब क्या होता है 10 raise to power 3 का मतलब होता है 10 को कितने times लिखेंगे 3 times या कैलो 10 को 10 से multiply करेंगे 100 100 को 10 से multiply करेंगे 1000 तो एक 10 से एक 10 cancel out हो गया 10 10 10 10 10 क्या रहा हमारे पास 57 into 10 को 10 से multiply किया 100 आंसर कितना हो गया 57 100 इसको 7 multiply करेंगे आरे बही 2 0 पिछे ही तो लगानी है बस 57 को बन से किया 57 2 0 चिपका दो कितना हो गया 57 100 हो गया समझाया ए पाट next पाट पर चलते हैं B पाट 6.39 into 10 raise to power 5 what we have to do remove this decimal 6 3 9 after this decimals here is 2 digits 3 and 9 so we put here 2 digits in the denominator 6 3 9 divided by 100 क्यों लिखा 100 क्योंकि decimal के बाद कितने digits है 2 digits are there 10 raise to power 5 का मतलब क्या है कि 10 को 5 times open करेंगे 10 को 5 times open करेंगे तो कितनी zeros आ जाएंगी 5 zeros 2 0 से 2 0 cancel out होगी कितना है यह 6 3 9 into 1,000 3 zeros है 1,000 हो गया तो 6 3 9 को 1 से multiply किया 6 3 9 और 1,000 यहां 3 zeros लगा दी कितने इसी questions है सी पाट देखते है 1.71 into 10 raise to power 6 क्या लिखेंगे 1.71 पॉइंट हटा दिया नीचे कितने digits आएंगी जितने decimal के बाद digits है 2 digits हैं तो 2 zeros आएंगी multiply 10 raise to power 6 1, 2, 3, 4, 5, 6 2 zeros are cancel out 1.71 into 10,000 कितना आगया 1.71 4.0 सा है तो कैसे लिखना है देखो 1.10.100 फिर कोमा लगाते है 1.000 10.000 Lack कोमा ऐसी तो लगाते हैं देखो यह किस पाउम में लगाया हुआ international system में international system में लगाया हुआ पहले 3 digits फिर कोमा फिर 3 digits फिर कोमा फिर 3 digits फिर कोमा यह तो हम 4th फिर से पढ़ते आ रहे हैं international system Indian system place value system वाला शेप पर होता था जो हमारे पास पहले 3 digits से पहले कोमा फिर 3 से पहले फिर 3 से पहले और Indian system में क्या होता है पहले 3 फिर 2 के बाद कोमा फिर 2 के बाद कोमा फिर 2 मतलब पहले तो 3 से पहले कोमा लगाना है फिर 2 से पहले फिर 2 से पहले फिर 2 से पहले ऐसे लगाना है international system में कैसे लगाना 3 से पहले फिर 3 से पहले 3 से पहले इसमें कोई 2 वाला है ही नहीं मतलब हर बार 3 digits से पहले कोमा लगाना है 4.0 into 10 raise to power 9, क्या रखेंगे देखो, 4 point है, point के बाद कितने digits है, अरे 4.0 है, तो इसको 4.0 को 4 भी लिख सकते हैं, लास्ट वीडियो में भी बताया था कैसे लिख सकते है, 4.0 का मतलब क्या है, 4, और 4, 10 raise to power 9, यानि कि कितने zeros है, 9 zeros है, तो क्या गरेंगे, 4 को 1 से multiply किया, 4, 9 zeros लगा दी, 3 से पहले को मा, 3 से पहले को मा, 3 से पहले को मा, ऐसे लगाते रहेंगे, according to international system, इपार्ट, 7.02 into 10 raise to power 4, क्या लिखेंगे, 7.02 लिखेंगे, क्योंकि ये digits, 0 बीच में आ रहा है, कोई बात नहीं, लेकिन ये 2 भी तो आ रहा है, digit, 7.02 लिखा, point के बाद कितने digits है, 2, तो निची क्या लिखेंगे, 100, कितने zeros आ जाएंगे, 1, 2, 3, 4, क्योंकि 10 की power कितनी है, 4, कितने zeros से cancel out होगी, 2 zeros cancel out होगी, क्या रह गया, 702 इंटो 100, क्या लिखा, देखो, यही लिखा है, 702, 2 zeros are here, so we put here, 2 zeros, होप सो, आपको question number 4 समझ आया होगा, let's start question number 5, क्या करना है, देखो, 9.4 into 10 is to power, minus 4, जो question number 4 था, और question number 5 था, इसमें सिर्फ यही difference है, इसमें जो power थी, वो positive थी, और इसमें power क्या है, negative है, अगर negative power आती है, तो उसको positive बनाना, आप लोगों को आते है, क्या कर लो, reciprocal कर लो, देखो, 9.4 into 10 raise to power minus 4 है, अगर 10 raise to power 4 है, तो क्या मैं इसको लिखती हूँ, 1 by multiply 1 by 10 raise to power 4, denominator में लिख लिया, positive power बना ली, अब हमने, अभी अभी सीखा था, point के बाद, जितने digits होती है, उतने 0 नीचे लग जाती है, तो यह तो बन गया 94, 94 को 1 से multiply किया, 94, नीचे, यह 0 किसकी आई है, जो यह point के बाद, जितने decimal थे, और 10 raise to power 4 तो already denominator में था, यही था, is equal to 94 divided by कितना हो गया, बेस से माँ power add हो जाएंगी, that is 1 plus 4, 10 raise to power 5, कितना आगया, 94 divided by 10 raise to power 5, यानि कि यह जो सारी 0s है, सारी 0s है, 1, 2, 3, 4, 5, यह क्या है, denominator में, denominator में है, अगर point हटता है, तो denominator में 0s आ जाती है, अगर denominator में 0s होती है, तो हम क्या कर देते हैं, point लगा देते हैं, कैसे लगाएंगे, देखो जो उपर value है, अभी, last video में भी हमने सीखा था, कैसे किया था, जो मैरे पास first question था, similar like that, देखो क्या किया, 94, जो उपर है वो रख लिया, 1, 2, 3, 4, 5, point के बाद कितने digits आने चाहिए, 5 आने चाहिए, 5 आने चाहिए, जो उपर है वो तो हमने यहां रख लिया, जो space blank रहे गए, खाली रहे गए, उसमें क्या fill कर दो, 0 फिल कर दो, और point से पहले 0 लगाओ, ना लगाओ, वो आपकी मर्ची है, समझाया, देखो क्या किया, 9.4 into 10 raise to power minus 4 था, इसको जो उपर्ण किया, point हटा दिया, यानि कि 9.4 into इसकी power को positive बनाने के लिए denominator में लिख दिया, point हटाया, तो point के बाद जितने digits होते हैं, उतने 0s निचे लिख लिए 10 लिख लिए 10 multiply 10 raise to power 4, base से बाद पावर 8 होके 10 raise to power 5 हो गया, 10 raise to power 5 को जब open किया 5 0s आ गई, अब 94 divided by 1 lakh तो क्या हो जाएगा ये 5, blank space है, 94 रखा और जितने blank space रहेगे, total 5 होने चाहिए point के बाद, तो 3 0s लगा देगे, ये भी आपको बताया था कि 0s पहले लगा नहीं है, point के बाद लगें digit से पहले, ठीक है, let's move on, B part, 2 into 10 raise to power minus 3, 2 into 10 raise to power minus 3, we can write 2 into 1 by 10 raise to power 3, that is cube, 10 cube, power negative 3, denominator में आगी का हो गई, positive हो गई, इसको कैसे लिखेंगे, 2 by 1000, 2 by 1000, 2002 यहां रख दिया, यानि कि, जितने 0s हैं, उतने place होने चाहिए, तो 2 रख दिया, कितने रहेगे, 2 blank रहेगे, इनकी जगा क्या पुट कर देगे, 0 पुट कर देगे, point लगा देगे, point से पहले, एक 0 लगा देगे, 5.01 into 10 raise to power minus 2, देखो, 5.01 लिखा, point के बाद 2 digits है, 100 लिख दिया, multiply, power को positive करने के लिए, reciprocal कर दिया, 5.01, इसकी power, 10 की power 2 लिख सकते हैं, और यहां 10 की power 2 लिख सकते हैं, या फिर ऐसे काम करो, 5.01, 100 into 10 square, यह भी 100 आएगा, 5.01 divided by कितने 0s, 4 0s आजेएंगी, इन सबों multiply करिए, 4 0 आगी, क्या लिखा, 5 0 1, 4 digit होने चाहिए, point से पहले, point लगा दिया, 1, 2, 3, 4, और एक यहां point, 0.0501, D part और E part आप खुद से try करना, और मुझे comment box में बताना, क्या आप से D and E part हो गए हैं, तो आप comment करना, D and E part done, question number 6 पर चलते हैं, write the following facts in scientific notation, scientific notation मैंने आपको बताया था, किस में लिखना है, किसी भी दो numbers को product की form में लिखना है, product क्या होता है, that is multiplication, the distance from the earth to the sun is this, main चीज इसका है, चाहे line, जो मर्ची दे रखियो, जो ये दे रखा वो लिखना है, scientific notation में कैसे लिखेंगे देखो, सिर्फ पहला digit रखना है, इसके जस्ट बाद point लगाना है, 496 जितने digits तक हमें values दे रखियां, वो रखनी है, multiply 10 की power, 10 की power ध्यान से सुनना, point यहां लगाया था, इसके बाद digits count करनी है, scientific notation वाला question number 2 किया था, last video में, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, तो 10 की power कितनी आजाएगी, 11, 1 रखा, point लगाया, 496, multiply, point के बाद जितने digits है, उतनी 10 की power आजाएगी, meter में है, meter लिख दिया, यह हमारे पास क्या हो गया, scientific notation, the average diameter of a red blood cell is, यह देखो, यह भी आपको करना आगया, कैसे करते हैं इसको, कैसे कहेंगे इसको, अभी अभी जैसे question number 5th किया था, 7 रखा, point के बाद जितने digits होते हैं, उतनी 0 लिख देते हैं, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ऐसी तो करते हैं, क्या लिखा 10, यानि कि इसको क्या लिख सकते हैं, 10 की power 6, आरे भाई, decimal हटाते हैं, उसके बाद जितने digits होती हैं, उतनी 0s लिख देते हैं, और अगर 6 0s लिख यो है, 6 0 को, in the form of power, you can write, how we can write, count these 0s, and write it in the form of, 10 raise to power, number of 0s, 7 by 10 raise to power 6, 7 by 10 raise to power 6, अगर इसको उपर लिखना है, तो क्या हो जाएगी, power negative हो जाएगी, अगर निचे power positive हो उपर जाके, power negative हो गी, तो कितना हो गया, 7 into 10 raise to power minus 6, millimeter हा, तो इसके units कितनी लिख दी, millimeter लिख दी, C part, diameter of a wire in a computer chip is this, same to same B part की तरह है, तो आप ये खुद से try करना, size of a plant cell is this, same like that this, देखो, क्या करना है, one point, one two seven five, क्या करेंगे, one के बाद, just one के बाद point लिख दिया, यही लिख दिया, अब देखो, point यहाँ लगाया है, अब इससे side वारे digit count कर लो, one, two, three, four, five, कितना हो गया, 10 raise to power, five, meter लिख दिया, ये जो हमारा six question है, ये जो हमने last के five questions किया है, बिल्कुल उन पर based है, अगर आपके last के five questions आते हैं, तो six question में कुछ भी नहीं लगेगा, आपको, बिल्कुल easy लगेगा, फिर भी अगर आपको कोई doubt आता है, तो आप comment कर सकते हैं, next chapter हम next video में करेंगे, आप मुझे comment करना, next chapter कौन सा start करवाया जाएं, thank you, आपको, नहीं लगेगा,